चक्कर चेहन यार भरन जात यार पात नहन जह रूप रांग यार रेख पेख को कह ना सकत कह अचाल मुरत यान पहु परकास आम तोज कहीचे कोट इंदर इंदरान साहे साहान गणिचे त्रपवन महीप सोर नर्यसोर नेत नेत बन त्रिन कहत त्वै सर्ब नाम कथे कवन कर्म नाम बर्नत सुमत कृपा करी हम पार जग मात ग्रंथ करा पूरन सुभराता किल बिख सकल देह को हरता दुष्ट दोख्यन को छै करता कहा बुद्ध प्रबत उच्छ हमारी बर्न सक्के महमा जोतिहारी हम ना सकत कर सिफत तुमारी आप ले हो तुम कथा सुधारी साथ नाम शुरी वाहे ग्रू साहिब जी पात शाहिद समीत परसाद चलितर पचानिमा चाओ पई दोहता एक जाट युपजाई मांग तपीख हमारे आई बिंदो अपनाओ नाम रखायो चेरन के सांग द्रोह बढ़ायो गुरू प्यारी सासंग जी आप जी सर्वन कर रहे हो तान तान सात गुरू साहिब श्री गुरू गरंथ साहिब महारा जी दिया पार रहमत अते बक्षिष दे नाल तान तान सात गुरू साहिब श्री गुरू गर्वे सिंग महारा सचे पातशा जी दी महार रचना श्री दसम गरंथ साहिब जी दी पावन गुरू बाने श्री चरत्रो पाखे आन दी लड़ी वार विचार सात गुरु जी दी आपार रहमत अते बक्षिष दे नाल होन ताक तिरणमस लिटर जो हन विचार सहत हो चुपे ने सो अज जो 95 अत लितर है उस ती विचार सात गुरु जी दी किरिपा बक्षिष दे नाल करनी है सो साथगुरु महाराद जी बचन बक्षिश कर दे हन चाओ पई दोहता एक जाट युपजाई मांग तपीक हमारे आई साथगुरु जी बचन बक्षिश कर देने कि एक जाट दी एक लड़की सी जो शाल कपट करके मंगण वाली मंगती बन जान दी सी ओ एसे प्रकार मंगद्यां होयां एक वारी साथगे भी नगर देवजनांद पुर सहबाई सी ओ उसने अपड़ा नाम बिंदो रखाया होया सी ओ एक राजे कोल रहिंदी सी असल दे बेच्च पर जेडी ओ लड़की सी जिस राधे दे पास रेंदी सी राधे दे कोल होर वी बाव सारियां दासिया सान सेव कामा सान जिन्नाद विच्चों एक दे नाल ओ कुछ इरखा रखदी सी एक नाल थोड़ा अपने अंदर सडन रखदी सी डोला माटी को तेन लयो तामें डार सरस्वह दयो ओस ने अपनी ओस एक सकी नू जिस दे नाल क्योजी को जीरखा चाल दी रेंदी सी उदे नाल वेरक मौन वास्ते किशल कपट चिहा कीता उसने मिट्टी देक पांडा लेलिया उदे वेच सरों पाद ती चार मेख लोहा की डारी दाव गईता की फिशवारी चार लोहे दियां मेखां पावकेल जड़े हानों ते मचे पाक करके मिट्टी दे बरतन देवे सरों पाई फिर चार केल लोहे दे रख दिते हन जिस पास से उस दसी यड़ी सी उ मेहल दे विचर हिंदी सी उदे पिशले पास से बेजा करके उसने टोना जहा बणा करके रख दिता आप रावता ने आम जतायो एक टोना इह करम में आयो आप ओ राजे दे को लाके दे आखन लग पई कि हे राजन जी मैं हुने हुने एक टोना देख करके आई हैं जो तुम कहो तो आन दखाऊं काच्छ मुखते आगया तब पाऊं ते आखा लगी जेकर तो हड़ी आगया होवे जेकर तुसी आखो ते मैं तहान नो टोना लआ के बखा सक दी हां कि किसे ने महल दे पिशवाडे बच टोना कीता हुयाए नरे पगहेओ आन दखाऊं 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 सब हन के चत परम पजाएओ राजे ने आखिए पीशा नो लिया के दखाऊं तब उसने शेती जा कारके वो लिया के बखाया सब नुही सारह माने वेची वेग करके परम पैगया ये वाक्या ही के मिट्टी तबर्तन ओधे बेचे सारो हो ते फिर देखो कि नाल के अलगें लोहे दिया ने से खेळे रखे हिए ने फिर देखो कि इसे नह कीटा हो या आई साथ साथ सबख वन बखाने हो ताको पेद ने किन होग जाने हो सेब जी आखदेहन के सारे इतने महल चुबठी हुए सी वी वो सारे आख़न लगब है कि ये तब आखे ही राजादी की तूना कीता हुआ ये सची तूना ही है पर किसे ने भी इस गालदा पे इतना जाने है कि ये बिंदू लड़की जड़ी है ये आप सारा शालकपट करने माली है आप ये इसने मिट्टी दा बरतन ले आओ ते में सरों पा इतनाल लोहे दिया मेखा रख दियां फिर इसने आप ही महल दे पिशवाड़े पे जा करकी थ कि दासी रेंदी सी ओथे जाके इस तूड़े नू दबेया फिर ओथों आप इसनों पोट के लिए आगे राजे कोल दखा देता ते सारे नू एव शवाहत दबादता पी किसे ने महल दे पिशवाड़े पे तूना कीता है पर इस गालदा पे हिद किसे नू बताना चाल सके किसे ने बहुत ही माड़ा तूना कीता है यह तो गली जहाई उपर खाई सोचेरी निरे पकर मगाई जड़ी दासी दे नालू दी इरखा सी उसना इरखा पजाउन वास्ते इरखा दे वास्त हो करके उसने शलक पटकीता ते आखान लगी कि हिराजन मिन्नु मसल दे वेचे तूना जड़ा है ओधासी दे पिश्वाड़े तो मिलेया है जो मैंनों पता है कि उसने टूना कीता है ओधान नुमारना चंदी है तो हाड़ा नुकसान करना चंदी है अधर राजे ने यह उस बिंदू रड़की दी गाल नो सुनेया राजे ने बिलकुल कोई गाल सोचे बिशारे मुर्खा दी नी आई ही कोई गाल सोचे समझे बगेर ओस दासी नुमगवा लिया कोठरन मार अधक तहमारी सी ना मुखते नैके उचारी ते राजे ने की कीता कि ओस दासी नु कोरड़े नाल मारेया पर ओ दासी भी ऐसी सी कि उसने अपडे मूतों सी तक नाखी कल मानने हो जह त्रेह हटी राव हूं जानने हो बहुत मार पईड़ी पर मार पेरलनम इसने कबूल नहीं कीता हैं कि सुन तो राजा उद्धर ये समझेन लगब है कि दबाउती हठी आउरत है बड़ी वेशर्म आउरत है इन्ने यह उनी मंदना दिब की बात चलन जब लागी आदी रात गए तब पहगी तो रात नो राजे ने मान दे वच बचार बनाया कुछ अपड़े वजीरा दे नाल बैट करके कि एस इस्तरी नो असी जाननों ही मार देना है इन्नों मारन दा को फैदा नहीं और जो कोट मार करन दा फैदा नहीं जी आज इसने टूना कीता है हर नुकसान पचावना चाहिया है कल कुछ भूर भी कर सकती है महल दे विच इस करके नो खत्म कर देना ही सही रहेगा ज़ ए गल ओदासी नो पता लग गई ता ओधी रात नो ही अपना अपशुपा करके महल दे विच पज उठी है पेज मनोक अंदरे पकर मंगाई एक कोठरी में रखवाई जो राज नो इस गल दा पता लग गया कि ओधासी ता हुन दोड गई है ता राज ने बहुत ही गुस्से विचा करके अपने सेवक अपने जो नो कर चाकर सन वो मगर पेज जे ओस इस तरी नो पकड के मगवाले आ गया ते एक बांद कोठरी वेच बंदी खाने वेच कैद कीता गया बिख को खाना ताहें खवायो वाहे मरत के ताम पठायो ते फिर उसनु पोख लगड ते जहर वाला खाना खवागे ते मौदे मूदे वेच तकी अलता गया स्वैष परकार चरितर दी समाप्ती करदे सहव जी बखशिश करदी है न एक्षरी चरितर पक्थियाने त्रे Вас डी मंद्री पू पसंबा दे पचानम चरितर चुब तम पूरण हमदा है सो गुरु प्यारी साथ संगा जी एहिस सेवचीर 14 पाकियान दे त्रैसर दा 95 नमबर 14 जिसाथी विचार आप जी ने सर्भन कीती है अति हाथ गुरु जी ने आप रहमदकर के जिस दी विचार करवाई है सो प्यारी साथ संग जी एस लतर दे विच्वी गुरू सहब जीने के लड़की दो शाल कपट दिस्ता नाम बिंदू है वो शाल कपट नो खोल लिया है कि कीमी उसले शाल कपट करके सब तो पहला तो आप एक जाट दी लड़की हों दे बावजूद ओ शाल कपट करके पेख जिहा बंदा करके अपड़ा पखनद जी खेल करके दर दर ते मंगदी भेर दी सी फर वोस ने एक रजे को रहं दे होया एक दासी दनाली एर्खा परजाई ती शाल अकब अबुत करके बिना गोई दोश होन दे वावजूद एक निर्दोस था गतल था करवादत था कि अपने इर्खाद करके शाल का पुट फ्रेव दे जराजे नो फजाया ओस नो अपने मगर लगा करके एक निर्दोश दी हत्ता करवा देती एसे हैं इस तरह जो गुर्मत तो भी हुणी हैं जिना दे अंदर प्रमात्मादा गुरु द तरम दा को डार पहोनी हुंदा उफर इस तरह इवेंद शाल का पुट खर दिया हैं इवेंद ही आपने जीवन दे वेच भाप का मद्या हन बज्र भाप का मंद्या हन ने कार के की नाम लेन कर को संगत वज़े पैसांदा है फिर उधी आत्मा इवे ही बुरे कर्म करकर के होर मलीन ते अत्दंदी उज़न दिये जिस करके प्रमात्मा तब शोड़ा पेंदा पेंदा फिर बैही ज़नदा है क्योंकि सत्गुरुती गुर्बानी अंदर प्रमांदी हन कि विज यसे करके हत्गुरु महाराजी ने अपने वक्षो वक्रे प्रसांगे शाल कप्ट देहन की इन जान दिन देर तक को संगत करता है माड़े विचार होते बने रहें देने तो अंदर माड़े विचार है जो अपने इंद्रे नालवी गल्थी कर्म करता है चंगी संगत करेगा चंगे संगत करना मांद चंगे वचार बनेंगे चंगे वचार बनेंगे इंद्रे नाल वी शुब कर्म ही करेगा शुब कर्मा करके प्रमेश्रद मिल होएगा बुरे कर्मा करके विशोड़ा होएगा आत्मा दुखी होएगी पटकेगी बार बार जमन मरंद गेड़ बचाव दिया है शुब चंगेत बवित्र जीवन बरन दा उपदेश की था है तांके साड़ा मनुख्छा जरम दा मनौर्थ जड़ा है वो सफल हो सके हड़ा जीवन जड़ा है उच्छा आते सुच्छा बन सके तांके से अपने प्रमेशर दिया हथ गुरु महाराती दिया साथ गुरु पिता जी हथ गुरां दी संगत बख्षन योग है सो बख्ष लेना गुरु सैब जेक तो समात बख्षन तांके सच्छे टांगदे नाल गुरु बानी दिया गुरु मत विचारां कर सकीए सो अंत विच बड़े प्यार ना फतेह बलाओ जी वाहे गुरु जी क खाल साथ वाहे गुरु जी की पतेह जी